Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ। टॉपिक कौन सा है? That is festivals and fairs in India. अगर मैं इसको डिस्कशन करूं तो 2024 आपको पता है स्टार्ट हो चुका है और यहीं पर current affairs में जनवरी में अभी इंपॉर्टेंट Festival ऑफ Fair अभी रिसेंटली हुए हैं, ठीक है। अब ये Festival ऑफ Fairs कहाँ पर हुए हैं, क्वेश्चन ये बहुत आता है कि ये रिसेंटली Festival Fair आपसे डायरेक्टली पूछ लेगा किस स्टेट में हुआ है और आपको मार्क करना पड़ेगा। तो 2024 की मैंने current affairs स्टार्ट कर दी है और Festival ऑफ Fair से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, जहां पर जनवरी के जितने भी Festivals एक सिंगल लेक्चर में कवर करूंगा। छोटा सा लेक्चर है, एंड तक जरूर देखना, एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला Festival जो मैं आपको बताऊंगा, टोटल मैं यहाँ पर 15 festivals आपको बताऊंगा जो जनवरी में न्यूज़ में थे, ठीक है। सबसे पहला है thirteenth national street food Festival 2023, याद रखिएगा। तो thirteenth national street food Festival 2023 ये न्यूज़ में था, सीधा पूछा है कि Festival कहाँ हुआ और स्ट्रीट फूड है तो याद रखिए दिल्ली का स्ट्रीट फूड अच्छा है, so New Delhi would be the answer, ठीक है। तो डायरेक्टली आप देख सकते हैं न्यू दिल्ली इसका आंसर है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, तो डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि ये Festival कहाँ हुआ और आपको मार्क करना पड़ेगा। जैसे कि गोले मेला Festival, ठीक है, गोले मेला Festival याद रखिए जगन्नाथ टेम्पल जो है उसी ने इसको होस्ट किया है गोले मेला Festival को। अब जगन्नाथ टेम्पल तो आप सोचेंगे उड़ीसा में है, उड़ीसा के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बट याद रखिए जगन्नाथ टेम्पल ने होस्ट किया गोले मेला Festival जो कि उधमपुर जम्मू एंड कश्मीर में, याद रखिएगा ये Festival अभी रिसेंटली हेल्ड हुआ है, ठीक है। तो सीधा ये मेरे ख्याल से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा रहा हूँ गोले मेला Festival, ठीक है। याद रखिए इस लेक्चर से एक क्वेश्चन भी अगर आ जाता है तो आपका एग्जाम क्वालिफाई करने में बहुत हेल्प करेगा, क्योंकि बहुत डिफिकल्ट डिफिकल्ट festivals मैंने यहाँ पर डिस्कस किए हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट आते हैं, थर्ड Festival में आते हैं। अभी आपको पता होगा नेशनल यूथ डे था ट्वेल्थ जनवरी को, तो twenty seventh national youth Festival 2024 held हुआ। ये क्वेश्चन के आंसर आने के चांसेस सबसे ज्यादा है, इसलिए मैं ट्रिपल स्टार लगा रहा हूं। पूछा गया कहाँ हुआ, ट्वेंटी सेवेंथ जो अभी हुआ है, तो इसका करेक्ट आंसर नासिक महाराष्ट्र में ये हुआ है। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी खुद गए थे, इसलिए और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसकी थीम भी आप देख सकते हैं जो थी my Bharat, that is Viksit Bharat at the rate 2047 by the youth for the youth, that is युवा के लिए और युवा के द्वारा। ओके, तो इस बार की थीम थी, थीम भी इंपॉर्टेंट है, लोकेशन भी इंपॉर्टेंट है और चांसेस भी इंपॉर्टेंट है। आपको पता होगा नेशनल यूथ डे हम स्वामी विवेकानंद की बर्थ एनिवर्सरी पे सेलिब्रेट करते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट कौन सा है? Fourth, that is Chandubi Festival. याद रखिएगा चंदुबी Festival डायरेक्टली पूछा जाएगा ये चंदुबी Festival किस स्टेट का Festival है। ऐसा अभी रिसेंटली चंदुबी Festival किस स्टेट में सेलिब्रेट किया गया, ये डायरेक्ट क्वेश्चन होगा और आंसर है असम। तो असम के स्टूडेंट्स आपके लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लो, डायरेक्टली ऐसा क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। मैच the following, और ये क्वेश्चन आना और फिर ऑप्शन देख के आपको असम, नागालैंड सब एक जैसे लगेंगे, इसलिए मैं बता रहा हूं इस लेक्चर को देख लो एक बार, आप देख लोगे आपको याद रहेगा, रिविजन करके चले आना, क्वेश्चन आपको डायरेक्टली यहीं से मिलने वाला है।
नेक्स्ट इंटरनेशनल पर्पल फेस्ट, इसके चांसेस थोड़े ज्यादा है, मैं डबल स्टार लगा रहा हूं। मैंने बताया भी था इंटरनेशनल पर्पल फेस्ट 2024, याद रखिएगा कहाँ हुआ, जनवरी में होता है, दिस इज इंपॉर्टेंट, गोवा में हुआ है। गोवा आप सबका जाने का मन होगा, ठीक है, तो यानी कि पर्पल फेस्ट जो है वो गोवा में हुआ है। आप सोच रहे होंगे इन फेस्टिवल के बारे में मैं डिटेल बताऊं तो मैं बता सकता हूं आपको डिटेल, बट उसमें एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आएगा उससे, ठीक है। तो क्या मतलब हम उन चीज़ों को डिस्कस करें जिसका एग्जाम में आने के चांसेस ही ना हो, क्योंकि आपका एजेंडा है एग्जाम को क्वालिफाई करना। तो इतनी सारी चीज़ें हैं पढ़ने को, ठीक है, तो टाइम वेस्ट वाली जो चीज़ें उनको मैं एडिट कर देता हूँ, जो एग्जाम में सीधे आएंगी उन्हीं को मैं डिस्कस करता हूँ, ठीक है। तो आप सिर्फ अभी उन्हीं चीज़ों को याद रखिए जो एग्जाम में आ सकती हैं, ठीक है, क्योंकि वरना आपको अदर सब्जेक्ट्स भी पढ़ने हैं साथ साथ में। चलिए नेक्स्ट है इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल 2023, इंपॉर्टेंट है। इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल फरीदाबाद हरियाणा में हुआ, याद रखिए फरीदाबाद हरियाणा। थीम था science and technology public outreach in Amritkaal, ठीक है। अमृतकाल इस बार कॉमन रही है, बहुत सारों की थीम में अमृतकाल का वर्ड यूज हुआ है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट कौन सा फेस्टिवल न्यूज में था, international camel festival 2024। International camel festival, camel है मतलब राजस्थान से ही होगा, बिल्कुल सही है। बीकानेर जो राजस्थान में जगह है वहीं पर यह फेस्टिवल हेल्ड हुआ है, ठीक है। और थीम थी लो आइकन्स ऑफ बीकानेर। इस बार की थीम क्या थी, आइकन्स ऑफ बीकानेर। एक तरीके से जो थीम है स्पेसिफिकली एम कर रही थी to promote craftsmanship of local, जो लोकल के प्रोडक्ट्स होते हैं उनको प्रमोट करने की इस बार मेनली थीम थी, इसलिए आप देख सकते हैं थीम थी आइकन्स ऑफ बीकानेर, ओके। तो लोकल क्राफ्ट्समैन को प्रमोशन का इसका मेजर स्पेसिफिकली इसका एम था, ओके। चलिए नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट है this is very very important, ninth Pakke Paga hornbill festival. ये सीधा पूछा जाएगा, ये हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है ये कहाँ हुआ, नाइन्थ पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल, याद रखिएगा। इसका करेक्ट आंसर है अरुणाचल प्रदेश। क्या है? अरुणाचल प्रदेश। और इस बार की थीम थी let our hornbills remain, this is a theme. और आप देखेंगे एक लैंग्वेज में उन्होंने लिखा था दोमोता दोमोता पागा हम दोमोता, ठीक है, निशी लैंग्वेज है, याद रखिएगा। वहां पर इसी का मतलब होता है लेट आर हॉर्नबिल्स रिमेन। तो एग्जाम में तो आपको यही लिख के देंगे लेट आर हॉर्नबिल्स रिमेन, इस बार की थीम थी, ओके। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्या है, दैट इज कोकबोरोक डे, याद रखिएगा कोकबोरोक डे, ठीक है। डी डायरेक्टली पूछा गया, नॉर्थ ईस्ट नाम से तो लग रहा है नॉर्थ ईस्ट का होगा, पर इसका करेक्ट आंसर है त्रिपुरा। क्या आंसर है? त्रिपुरा, ओके। कमेंट बॉक्स में आप मुझे त्रिपुरा के सीएम और त्रिपुरा के गवर्नर दोनों का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, त्रिपुरा के सीएम और त्रिपुरा के गवर्नर का नाम क्या है। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आते हैं, that is Mamani ethnic food festival, ठीक है। ये फेस्टिवल भी इंपॉर्टेंट है, सीधा पूछा जाएगा किस स्टेट में हुआ या किस यूनियन टेरिटरी में हुआ, तो करेक्ट आंसर लद्दाख, ठीक है।
लद्दाख अभी स्टेटहुड की भी डिमांड कर रहा है, तो लद्दाख न्यूज में भी है, तो ये Festival आपको याद रखना लद्दाख में हुआ। ओके, नेक्स्ट आते हैं रामायण Festival। चांसेस बहुत ज्यादा है, मैं स्टार लगा रहा हूँ रामायण Festival. पूछा जाएगा, आप लोग सोचेंगे रामायण Festival है तो यूपी में हुआ होगा, बट यूपी में नहीं हुआ है, याद रखिए दिल्ली के पुराना किला में हुआ है। सो अगेन इंपॉर्टेंट, दिल्ली पुराना किला। ओके, नेक्स्ट है डेजर्ट Festival 2024, जिसको आप कह सकते हैं मरु महोत्सव। याद रखिए मरु महोत्सव या डेजर्ट Festival 2024, ये हुआ है जैसलमेर राजस्थान में। कहाँ हुआ है? जैसलमेर राजस्थान। अगेन नाम से पता चला राजस्थान, बट जैसलमेर राजस्थान याद रखना। और थीम थी बैक टू द डेजर्ट, बड़ी इंटरेस्टिंग थीम है, back to the desert. Okay, next है थर्टींथ, याद रखिएगा थाईपुसम Festival। याद रखिए थाईपुसम Festival सीधा पूछा जाएगा, नाम से साउथ का लग रहा है मुझे थाईपुसम Festival, और साउथ में ही याद रखिए तमिलनाडु का ये Festival है। ओके, अभी यहीं पर हेल्ड हुआ था। तमिलनाडु के गवर्नर का नाम मुझे चाहिए, बड़े इंपॉर्टेंट है, तमिलनाडु बहुत न्यूज में रहता है, तो तमिलनाडु के गवर्नर का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, नेक्स्ट Festival है भारत रंग महोत्सव 2024, जिसको इंग्लिश में कहते हैं international theatre festival of India. ठीक है, ये क्यों इंपॉर्टेंट है मैं आपको बता दूं। सबसे पहले देखिए इसका जो कमेंसमेंट हुआ है, मतलब कम कहां से स्टार्ट किया गया इस Festival को, स्टार्ट किया गया मुंबई के national centre for the performing art, that is NCPA, जो आपको पता है महाराष्ट्र में है, वहां से कमेंस हुआ है, स्टार्ट हुआ है। ठीक है, और इसको ऑर्गेनाइज कर रहा है national school of drama. Okay, theme है वासुदेव कुटुंबकम वंदे भारंगम, याद रखिए वंदे भारंगम। ओके, तो इस बार की इतनी बड़ी थीम है। ठीक है, और ये जो आपका भारत रंग महोत्सव है, मैं बता दूं, ये फर्स्ट फरवरी से लेके ट्वेंटी फर्स्ट फेब तक ये ऑर्गेनाइज किया जाएगा, जो कि अलग अलग आप देखेंगे फिफ्टीन सिटीज में, कंट्रीज की फिफ्टीन सिटी में आपको देखने को मिलेगा भारत रंग महोत्सव। और ट्वेंटी वन डे थिएटर Festival भी होगा। दिस ट्वेंटी वन डे मतलब फिफ्टीन सिटीज में, मतलब फर्स्ट से ट्वेंटी फर्स्ट फेब ट्वेंटी वन डेज का है, याद रखिएगा। तो ट्वेंटी वन डे थिएटर Festival जो है पंद्रह सिटीज में अभी आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, और अभी फेब चल रहा है तो वहां पर ये इवेंट आपको देखने को मिलेगा, भारत रंग महोत्सव स्टार्ट किया गया मुंबई से, आप यहाँ पर देख सकते हैं पंकज त्रिपाठी भी आपको दिख रहे होंगे। ठीक है, तो मेरा मानना है इसकी थीम जो है मुझे थोड़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रही है, वो आपको याद रखना है। और ये पूछ सकते हैं भारत रंग महोत्सव कमेंस कहाँ से हुआ है, तो answer would be Mumbai. Okay, चलिए मुंबई महाराष्ट्र। और ये लास्ट है that is Rosoma orange Festival 2024। ठीक है, इसे पूछेगा रोसोमा ऑरेंज Festival कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है, इंपॉर्टेंट है नॉर्थ ईस्ट के स्टूडेंट्स के लिए, Nagaland is the correct answer. और ये जनरली भी क्वेश्चंस होते हैं Festival के नॉर्थ ईस्ट के ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो पूछा है तो answer would be Nagaland. Okay, Nagaland, आप मुझे नागालैंड के सीएम और नागालैंड के गवर्नर दोनों का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। तो ये I hope ये आप होमवर्क कंप्लीट करेंगे और कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, देखते हैं किस किस को चीज़ें याद है, नहीं भी याद हो तो आप सर्च करके भी कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये थे Festival जो जनवरी में न्यूज़ में थे। ठीक है, अब आप देख रहे होंगे मैं current affairs में और डिटेल चीज़ें बताता जा रहा हूँ आपको, इसमें एक भी चीज़ ना छूटे। अगर आप दिन में मेरा twenty five to thirty minutes अगर आप मेरे लेक्चर को दे रहे हैं डेली बेसिस में, तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, हर चीज़ current affairs के साथ साथ स्टैटिक पार्ट भी आपका यहाँ कवर हो जाएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा इस सीरीज़ को आप ज़रूर एंड तक देखा करिए, क्योंकि कोई भी चीज़ आपके एग्जाम में आ सकती है और ये दो मार्क्स आपके सिलेक्शन होना और नहीं होने में डिफरेंस भी पैदा कर सकते हैं। ओके, याद रखिएगा अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो, आपकी हेल्प हो रही हो, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ रहे हो, आपका सिलेक्शन हो रहा हो, ठीक है, और आप हमें कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो हमारा क्यूआर कोड है, फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे नंबर भी मेंशन है। याद रखिएगा ये एक वॉलंटरली कंट्रीब्यूशन है। If you want to donate आप डोनेट कर सकते हैं, नहीं करना चाहते कोई बात नहीं, आप वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, उससे भी हमारी हेल्प होती है, ठीक है। अब आप सोचोगे सर आपने करंट का तो बड़ा डिटेल में हर चीज़ें बता रखी हैं, but what about the subjects, what about politics, geography, history, economics, इन सब का क्या करें? इसके लिए कोई सोल्यूशन है? बिल्कुल, इसकी भी क्लासेस मेरी अवेलेबल है जो कि एप्लीकेशन में अवेलेबल है, ठीक है। और अगर आप क्लासेस नहीं बाय करना चाहते, आपके पास टाइम नहीं है, तो आप मेरे नोट्स बाय कर सकते हो। याद रखिएगा हैंड रिटन नोट्स हैं, फॉर एग्जांपल ये इकोनॉमिक्स के नोट्स हैं, हैंड रिटन नोट्स हैं, याद रखिएगा बड़े इंपॉर्टेंट हैं। इसमें बजट से लेके इकोनॉमिक्स से हर चीज़ जो है लेटेस्ट Updated सारी चीज़ें यहाँ पर फैक्ट्स के साथ प्रोवाइडेड है। और ऐसा नहीं सिर्फ इकोनॉमिक्स का हो, ठीक है, आप साइंस का भी ले सकते हैं, कंप्यूटर सब्जेक्ट भी ले सकते हैं, इवन current affairs की भी बुकलेट आप बाय कर सकते हैं, ठीक है। देख सकते हैं current affairs की भी बुकलेट है, सारे हैंड रिटन है। कैसे बाय करेंगे अब आप सोच रहे होंगे, नीचे मेरा नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट करिए, आपको सॉफ्ट कॉपी का सॉफ्ट कॉपी में भी बाय कर सकते हैं, हार्ड कॉपी में बाय कर सकते हैं, आपके घर कुरियर आएगा स्पीड पोस्ट के थ्रू। ऑर्डर करने के लिए मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इन नोट्स का सैंपल भी मैं आपको दिखा दूंगा। अगर आप चाहते हैं डायरेक्टली बाय करना तो आप एप्लीकेशन से बाय करिए, एप्लीकेशन में सैंपल भी आपको मिल जाएगा, आप एप्लीकेशन से बाय कर सकते हैं। एप्लीकेशन का नाम है Dewashish Classes, याद रखिए, जो कि यहाँ पर मेंशन है। और आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप को डाउनलोड करके आप वहां पर भी current affairs की क्लासेस जो है प्रॉपर आपको एक सेगमेंट में मिलेगी, वहाँ नोट्स वगैरह सब कुछ मिलेगा, तो आप वहां से भी चीज़ों को बाय कर सकते हैं। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, वहां पर भी आपको हेल्प मिलेगी। ओके, और अगर आप हमसे कोई डायरेक्ट हेल्प चाहते हैं तो आप कॉन्टैक्ट नंबर दिया, आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। यूपीएससी की प्रिपरेशन करो, प्री मेन सारों की आपको Complete Courses मिलेंगे जो मैंने लेक्चर्स बनाए हुए हैं, सारी चीज़ें मैं उसको अपडेट करता रहता हूँ, आप उसको एप्लीकेशन से बाय कर सकते हैं। ऑप्शनल की भी क्लासेस हैं, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन क्लासेस जो मैंने खुद ली हैं उनको भी आप देख सकते हो। ओके, तो ये कोर्स आपको एप्लीकेशन में मिल जाएगा, आप जाकर एप्लीकेशन को डाउनलोड अभी कर लें। ओके, वीडियो पसंद आया हो याद रखिएगा इस तरह टॉपिक्स आते रहेंगे, ठीक है, सारी चीज़ें हम कवर करते रहेंगे, स्टैटिक करंट सब चीज़ें कवर होंगी, नोट्स भी आप बाय कर सकते हैं। याद रखिए इसके बाद आपको कोई भी चीज़ अदर चैनल में जा-, जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको कम टाइम पे ज़्यादा चीज़ें आपको पढ़ा दूंगा। कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, आपका भी कोई टॉपिक है जिसको हम चाहते हैं बनाएं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम उस पर भी वीडियो बनाएंगे। ओके, और याद रखिए वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, जाते जाते अगर आप हमारी हेल्प करना चाहते हैं उस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिएगा। इतने सारे ग्रुप के आप मेंबर्स हैं, आप उस ग्रुप में इस वीडियो को ज़रूर डालें, क्वालिटी कंटेंट होगा तो लोग ऑटोमेटिकली लाइक करेंगे। सो आप प्लीज़ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। Thank you everyone, जय हिंद, जय भारत।